हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल ZANE CREATION पर। फ्रेंड्स, आपके लिए मैं एक नया वीडियो लेकर आया हूं आज। ये जो इमेज में आप देख रहे हैं, ये जो eye bags, ये जो डार्क सर्कल आप देख रहे हैं, ये देखिए, ये डार्क सर्कल को हम प्रोफेशनल तरीके से कैसे हटाएंगे आज इस वीडियो में सीखेंगे। देखिए, ये बिफोर का इमेज, ये आफ्टर का इमेज। देखिए, जो भी स्किन में टेक्सचर था, आप टेक्सचर को बरकरार रखते हुए ये डार्क सर्कल को हटाएंगे। ओके, तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं। मैं इसको पहले डिलीट कर देता हूँ। देखिए, वीडियो शुरू होने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि जो लोग पहली बार मेरे चैनल देख रहे हैं, प्लीज़ एक बार लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो मैं अपलोड करूंगा आप पहले देख सकें। और photoshop बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हैं, प्लीज़ मेरे साथ बने रहिए। तो वीडियो के ऊपर नजर डालते हैं। देखिए, ये जो डार्क सर्कल दिख रहा है, या फिर आप eye bags बोल सकते हैं, इसको हटाने के लिए पहले हम ये बैकग्राउंड लेयर को एक बार डुप्लीकेट करेंगे। ये राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए डुप्लीकेट लेयर आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस जे आप दबा सकते हैं। ये डुप्लीकेट करने के बाद आपको जाना है इमेज, एडजस्टमेंट और डिसैचुरेट, या फिर shift plus control plus U आप कीबोर्ड से दबा सकते हैं। डिसैचुरेट करने के बाद ये लेयर को हम कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करेंगे। राइट क्लिक करेंगे लेयर के ऊपर और कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करेंगे। देन फिल्टर मेनू, अदर और हाई पास। हाई पास इसलिए लेंगे क्योंकि स्किन में जो टेक्सचर इसको बरकरार रखने के लिए, ठीक है। तो पहले मैं जीरो कर देता हूँ। देखिए, ये कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो धीरे-धीरे मैं आगे बढ़ाता हूँ। देखिए, ये रेडियस को धीरे-धीरे मैं आगे तक लेके जा रहा हूँ। देखिए, आपको प्रॉपर टेक्सचर दिखना चाहिए। देखिए, यहाँ पे 22 तक ठीक लग रहा है मेरे को। आपका इमेज के हिसाब से आप देख सकते हैं आपको कहाँ तक ठीक लग रहा है, ठीक है। तो अभी ओके करता हूँ। देखिए, जैसे मैंने हाई पास लगाया, यहाँ पे ये ग्रे में कन्वर्ट हो गया है। मैं पहले भी बोल चुका हूँ, ये ग्रे को हटाने के लिए ये जो ओवरले से लेकर हेडमिस तक जो भी दिख रहा है, ये ग्रे को हटाने के लिए, और यहाँ पे ओवरले करेंगे। देखिए, ओवरले करने के बाद ये पूरे इमेज के ऊपर अप्लाई हो गया है। देखिए, बिफोर आफ्टर, लेकिन हमको ये पूरे इमेज के ऊपर नहीं चाहिए, तो इसलिए क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए लेयर पैनल के ऊपर यहाँ पे क्रिएट ए न्यू लेयर, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और क्लिक करने के बाद ये जो लेयर वन को सिलेक्ट करेंगे, जिस लेयर को हमने हाई पास लगाया था, और ये ठीक ये लेयर वन और लेयर टू के बीच में जो लाइनिंग दिख रहा है, यहाँ पे कर्सर रखिए और कीबोर्ड से अल्ट दबाइए। अल्ट दबाने के बाद देखिए ये एक डाउन एरो आ रहा है, आपको क्लिक कर देना है।
देखिए अप्लाई करने के बाद अभी पूरे चेहरे से हट गया है। देखिए ये कुछ भी नहीं हो रहा है। तो ये लेयर टू को सिलेक्ट करेंगे, जो न्यू लेयर लिया था हमने। देन ये टूल बार के ऊपर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे देखिए आई ड्रॉपर टूल को सिलेक्ट करेंगे और, और यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये जो सैंपल साइज फाइव बाई फाइव आपको लेना है, ठीक है। और सैंपल करंट एंड बिलो होना चाहिए। देन ये ब्रश टूल को सिलेक्ट करेंगे। देखिए मैं इमेज को थोड़ा जूम करता हूँ। अभी जो भी काम कर रहे हैं ये लेयर टू के ऊपर हम काम कर रहे हैं। और ब्रश टूल सिलेक्ट करने के बाद आप कीबोर्ड से अल्ट दबाइए और यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ से हम सैंपल लेंगे। सैंपल लेके ये जो ब्लैक सर्कल दिख रहा है, ये ब्लैक सर्कल के ऊपर हम ब्रश चलाएंगे। देखिए आपको यहाँ से नहीं लेना है सैंपल, ठीक जो ब्लैक सर्कल के बाजू में जो भी कलर है आप उधर से सैंपल लेना है, ठीक है। अगर यहाँ से लेंगे, देखिए ये हाईलाइट एरिया, अगर यहाँ से लेंगे तो आपको नेचुरल नहीं लगेगा। इसलिए हम ब्लैक सर्कल के बाजू में जो भी कलर है आसपास में आपको वहीं से कलर पिक करना है। देखिए अल्ट दबाया और क्लिक किया, ये सैंपल हमने पिक कर लिया है। देन क्या करना है, यहाँ पे देखिए आपको ओपेसिटी हंड्रेड और फ्लो को फाइव रखना है। तीन से फाइव के बीच में आप रख सकते हैं। और फिर से एक सैंपल लेंगे यहाँ से और ये डार्क सर्कल के ऊपर हम ब्रश चलाएंगे। देखिए यहाँ से भी सैंपल लेंगे, आपको बार बार सैंपल लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर यहाँ से सैंपल लेके यहाँ पे ब्रश करेंगे, देखिए यहाँ पे हाईलाइट एरिया ज्यादा दिख रहा है और यहाँ पे थोड़ा शैडो एरिया दिख रहा है। अगर यहाँ से लेंगे हाईलाइट एरिया से और यहाँ पे ब्रश चलाएंगे तो आपको नेचुरल नहीं लगेगा, ठीक है। इसलिए जहाँ पे ब्रश चलाएंगे ठीक है उसके बाजू में सैंपल लेंगे। देखिए मैं यहाँ से अल्ट दबा के सैंपल लिया और यहाँ पे ब्रश चलाया। देखिए जो भी टेक्सचर था स्किन पे, टेक्सचर अभी भी बरकरार है। देखिए यहाँ से लिया सैंपल और यहाँ चलाया। देखिए आपको यहाँ से ब्रश नहीं चलाना है, ठीक है। अगर यहाँ से चलाएंगे तो आपको नेचुरल नहीं लगेगा, ठीक है। ठीक थोड़ा बहुत यहाँ पे जो डार्क दिख रहा है यहाँ पे आप चला सकते हैं, लेकिन देखिए बिफोर और आफ्टर करके दिखाता हूँ। बिफोर आफ्टर, देखिए टेक्सचर अभी भी बरकरार है। देखिए जो भी टेक्सचर था स्किन पे, टेक्सचर अभी भी दिख रहा है, ठीक है। बिफोर आफ्टर, आप चाहें तो ये थोड़ा ऊपर आप चला सकते हैं, लेकिन आपको सैंपल यहीं से लेना है, ठीक है। देखिए ऊपर भी जो डार्क सर्कल दिख रहा था ये भी हट रहा है। देखिए मैं आपको बार बार बोलता हूँ, जब सैंपल लेते हैं जो डार्क सर्कल बाजू से आपको सैंपल लेना है, ज्यादा दूर से नहीं लेना है, ठीक है। नहीं तो फिर ये आपको नेचुरल नहीं लगने वाला है। देखिए बिफोर आफ्टर, बिफोर आफ्टर, कितना आसानी से ये जो ब्लैक सर्कल था ये हट गया है, ठीक है। और ये जो ट्रिक बहुत इजी ट्रिक आप यूज करके किसी भी डार्क सर्कल को आप हटा सकते हैं। देखिए ये जो हाई पास हमने लगाया था इसको आप चाहे तो आप बाद में चेंज कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा टेक्सचर नजर नहीं आ रहा है आप डबल क्लिक कीजिए हाई पास के ऊपर और आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए ये कम करने से स्मूथ हो रहा है और ज़्यादा करने से थोड़ा टेक्सचर नजर आ रहा है, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा कर नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो किया था 22 यहाँ पे ठीक लग रहा है। आपका इमेज के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, इसलिए मैंने ये जो लेयर को कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट किया था। ठीक है, कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करने का फायदा ये है, आप चाहे तो बाद में चेंज कर सकते हैं। अभी इसी इमेज के ऊपर थोड़ा अप्लाई करके देखते हैं। इसको कंट्रोल जे करके डुप्लीकेट किया और कंट्रोल शिफ्ट यू दबा के इसको डिसैचुरेट कर दिया। Then convert to smart object करने के बाद जाना है filter other high pass. High pass यहाँ पे और थोड़ा बढ़ा के देख रहा हूँ, 23.5 मैं कर रहा हूँ। देन इसका ब्लेंडिंग मोड भी ओवरले करेंगे और ये लेयर वन और बैकग्राउंड के लेयर के बीच में एक और न्यू लेयर लेंगे। देन ये लेयर वन को सिलेक्ट करके यहाँ पे क्लिपिंग मास्क करेंगे। अभी आई ड्रॉपर टूल को सिलेक्ट करके ये सैंपल साइज फाइव बाई फाइव और करेंट एंड बिलो रखेंगे। देन ब्रश टूल सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे फ्लो फाइव रख रहा हूँ, ओपेसिटी हंड्रेड। और ये लेयर टू को सिलेक्ट करेंगे जो न्यू लेयर लिया था हमने, और यहाँ से सैंपल लेंगे और यहाँ पे ब्रश चलाएंगे। देखिए यहाँ से सैंपल लिया तो यहाँ पे ब्रश चला रहा हूँ। देखिए यहाँ पे आप ओपेसिटी थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, थोड़ा रियलिस्टिक दिखाने के लिए आप ओपेसिटी थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, इतना जल्दी आप ये ट्रिक यूज़ करके आप कर सकते हैं, ये ब्लैक सर्कल को हटा सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके बताइए, और अगर अच्छा लगा है प्लीज़ एक बार लाइक कर देना। Thanks for watching.